आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी होली पर बनाए जाने वाली मेरे घर की खास रेसिपी, बेसन के लड्डू। बहुत ही यमी तरीका है बनाने का, बहुत आसान तरीका, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाते हैं। तो मैं ले रही हूँ एक कटोरी घी, एक कटोरी चीनी और एक कटोरी बेसन, और इन्हीं सबसे मैं बनाऊँगी। तो क्वांटिटी आप देख सकते हो कौन सा छोटा कौन सा बड़ा है, और कुछ ड्राई फ्रूट और इलायची हैं। अब सबसे पहले क्या करेंगे कि हम बेसन को छान लेंगे, क्योंकि बेसन में जो गुठलियाँ हैं ना उसे हमें नहीं चाहिए। तो गुठलियाँ अगर रहेंगे तो अच्छा नहीं बनेगा हमारा लड्डू। तो पहले बेसन को छान लेते हैं ताकि वो हल्का भी हो जाए और अच्छा भी बने। तो चलिए छान कर दिखाती हूँ मैं आपको। तो फ्रेंड, मेरे चैनल पर आप नए हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हमें ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए देखिए, यहाँ पर छान कर निकाल दी हूँ और जो दाने बचे हैं उसे साइड में कर देती हूँ। तो छान कर तैयार हो चुका है। अब चलते हैं बनाने। तो मैं गैस जलाकर रेडी कर लेती हूँ और एक पैन लेती हूँ। पैन गरम करने पर एक कटोरी घी ले रही हूँ। तो घी और तेल से भी आप बना सकते हो, पर घी से बहुत टेस्टी लगता है, इसलिए घी का ही इस्तेमाल करना चाहिए मिठाई ज़्यादा बनाने में। घी गर्म हो जाएगा तो इसमें बेसन डालेंगे जो छान कर रखे थे। तो चलिए उसे डाल लेते हैं और इसे डालकर धीमी आंच में लगातार चलाते रहना है ताकि जल न जाए, और आंच एकदम धीमी ही रखना है। अगर आप आंच को ज़्यादा रखेंगे, एकदम हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो जल भी जाएगा और अच्छा लड्डू नहीं बनेगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि हमें धीमी आंच पर इसे पकाना है। तो ज़्यादा नहीं लगेगा, लेकिन हाँ आठ से दस मिनट लग सकते हैं पकाने में थोड़ा सा टाइम। तो ज़्यादा गड़बड़ाइएगा मत, नहीं तो लड्डू अच्छा से आराम से नहीं बन पाएगा। मिठाई वाले जो हलवाई लोग रहते हैं इसी तरह बनाते हैं, और हम थोड़ा मेहनत के चलते ना घर में नहीं बना पाते हैं, बाहर से लेकर आ जाते हैं पैसे लगाकर। पर कम दाम में और ज़्यादा क्वांटिटी में आपको मिलेगा घर में, और थोड़ी सी मेहनत लगेगी बस। तो इसी तरह से हमें कर लेना है। तो देखिए बनकर तैयार हो चुका है मेरा, पककर पूरा एकदम भून चुका था। मैं इसे आठ से दस मिनट हमें लगे थे भूनने में। अब ये रेडी हो चुका है। अब इसे ना ठंडा होने देंगे। मैं यहाँ पे गैस बंद कर देती हूँ और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। बहुत बिल्कुल अच्छा से बनकर ये तैयार हो चुका है। अब इससे ज़्यादा अगर पकाएंगे तो फिर हमारा जल जाएगा और स्वाद गंदा लगेगा, मतलब जल जला जला लगेगा। इसलिए हमें ना यहाँ पे ठंडा करने के लिए थोड़ी देर छोड़ देंगे, कम से कम तीस मिनट के लिए हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो अगर आपके पास टाइम है तो चीनी का भूरा भी बना सकते हैं, अगर टाइम नहीं है तो चीनी का पाउडर बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हलवाई लोग जो है ना वो चीनी का भूरा बनाकर इस्तेमाल करते हैं। तो हमारे पास टाइम नहीं रहता है, हम जल्दी जल्दी बनाते हैं, तो हम यहाँ पे पाउडर बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं घर में। इससे भी वही स्वाद आएगा और वही चीज़ बनेगा। तो चलिए हम पाउडर बना लिए हैं, इसमें ना डाल देंगे। और देखिए एकदम जो बेसन था हमारा एकदम ठंडा हो चुका था। अब इसमें ना ऐड करेंगे चीनी का पाउडर और इलायची पाउडर दोनों। तो देखिए एकदम अच्छे से ऐड करके इसे ना बढ़िया से एकदम भुरभुरा होने तक हाथ से मैश कर अच्छे से बना लेंगे एकदम भुरभुरा, कि ताकि लड्डू इसमें फिट हो जाए। और इसको देखिए अच्छे से चीनी को हमें मिक्स कर देना है। यहीं पे ध्यान देना है दोस्तों चीनी को तब तक मिलाना है जब तक चीनी एकदम अच्छे से इसमें मिल ना जाए और भरभरा बन ना जाए। तो यहीं पे थोड़ी सी ध्यान देना रहता है ताकि हम इसको अच्छे से मिक्स करें, एक तरफ गुठलियाँ ना बन जाए, ताकि सारे जो चीनी का पाउडर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो लीजिए यहाँ पे हो रहा है। और यहीं पे ध्यान देना ये रहता है कि हमारा जो बेसन रहता है वो ठंडा हो चुका हो, क्योंकि अगर गर्म रहेगा तो चीनी मेल्ट होने लगेगा तो फिर ये ख़राब होने लगेगा। तो इसीलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो चलिए हम इसे मिक्स करके आपको दिखाते हैं। तो बहुत ही टेस्टी यम्मी लड्डू हम बनाकर तैयार कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा भी लगता है। घर में जब त्यौहार आते हैं ना तो हम इस तरह की चीज़ें बहुत सारे बनाकर रखते हैं ताकि हम होली में हाथ गंदे भी हो तो बड़ी आसानी से हम खा सके, होली समय, दिवाली समय। तो ये सब चीज़ें बनाया जाता है और हमारे घर में अक्सर बनते रहते हैं ये। तो मैं सोची आज आपके साथ भी शेयर करती हूँ बहुत ही सुंदर बेसन के लड्डू की रेसिपी जो आप मार्केट से लाते होंगे तो अब लाना छोड़ देंगे अगर ये रेसिपी देखेंगे तो। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और बनाने में भी आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो लीजिए लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। अब इसी तरह से हम सारे लड्डू को बनाकर रेडी कर लेंगे। देखिए कितना सुंदर बन रहा है और देखिए एकदम सुंदर टेस्टी लड्डू बनकर मार्केट जैसा बनकर तैयार हो गया। अब आप बिल्कुल बाहर से मत लाइएगा, इसी तरह घर में बनाकर तैयार कर लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी लड्डू, जिसे भी खिलाएंगे ना वो ज़रूर आपसे रेसिपी पूछेगा और बोलेगा आप कैसे बनाया। तो कितनी सुंदर रेसिपी थी ना और कितनी टेस्टी थी। तो मैं चलती हूँ जब ट्राई करने की कैसा बना है, मैं टेस्ट करती हूँ। आप भी अपने घर में बनाइए और टेस्ट कीजिए और इन्जॉय कीजिए। होली पर बहुत ही आसानी से बेसन के लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। तो लीजिए दोस्तों, बेसन की लड्डू हमारी कैसी लगी हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा और आपसे फिर से रिक्वेस्ट है लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friend.